हाई वेलकम टो केरियर लॉंचर डेली डाइजस्ट आज का हमारा टॉपिक है इंटरनाशनल रिलेशन से रिलेटेड ठीक यहां पे चाइना का एक नया नेवल बेस ऑपरेशनल हो गया है इन इंडियन ओसीन रिजन तो आज का जो हमारा आर्टिकल है इस अबाउट इंटरनाशनल रिलेशन अबाउट डाउपरेशनलाईजस्ट आफ दिस पोर्ट ठीक लोकेशन देख लीजे इस इन होर्न ओफ अफ्रीका नियर इंडियन ओसीन रिजन चाइना का पहला मिलिटरी बेस जो फुली तरह से फंक्शनल हो चुका है ठीक है क्या है नियूज आज की चाइनीज नियू मिशन इंडिया ओशीन टार्गेट इंडिया चाइना की एज वी नो दो बेल्ट एंड रोड इनिशेटिव इस्ट्रिंग ओफ पर्स इनका जो हीडन एजेंडा है यह इंडियन ओशीन रिजन को एक तरीके से पूरी तरीके से घे तो इसमें करेंट के परस्पेक्टिक से क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है कि लोकेशन जहां पर चाइना के मिलिटरी बेसेज बने हुए है वो किस रीजन में है किस कंट्री से रिलेटेड है और इंडिया ने क्या स्टेप्स लिए है उसको काउंटर करने के लिए बाइड सम अफ इस नेवल सिप्स और बाइ अक्वारिंग सम अफ द पोर्ट्स ठीक तो विलिटिस्कॉस इन इस आर्टिकल ठीक है तो इस इचाइनाज न्यू मिशन इंडिया ओशीन ठीक इस तू सराउंडिंग इंडियन ओशीन विद दियर नेवल बेसेज ठीक है डोमेन इंटरन इस आर्टिक है जो हम डिसकॉस करेंगे आज ठीक है जो न्यू जह है वो क्या है चाइनाज नेवल बेस इन डीजी बॉटी अन दी होर्न अफ अफरीका इस नाव फुली ओपरेशनल और सपोर्ट चाइनीज वार्शिप डिपलॉइट इन इंडियन ओशीन रिजन सी इस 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 दीजी बॉटी दचाइनीज नेवल बेस इस नौ फुली ओपरेशनल और वी हैव सीन विद दस पाई सैटलाइट इमेज जो हाली में बहुत ही वाइरल हुए है ठीक एक्जाम परपस क्या है इसका हमें इनके लोकेशन जानने बहुत इंपरेंट है if you see कि बहुत सारे ए फॉर्म में यह पूछे जा जुके हैं ठीक इस्पेशली दर स्ट्रीट से जो स्ट्रेट्स वहाँ पर कौन-कौन से है ठीक है और मिलिटरी बेस तो लोकेशन स्ट्रेट्स तर पॉइंट कनेक्टिंग तू रिवर्स एंड सम मिलिटरी बेसेज दे आर वेरी मच वाइटल फ इमेज ऑफ चाइनाज बेस इन डीजी बॉटी यह देखिए चाइना की सिप इस इस चाइनीज सिप ठीक टाइप 071 ट्रांसपोर्ट सिप है जो की एक वार लेड़ेट सिप है कहीं भी अपने टूप्स को यह डिपलोई कर सकती है इसको प्रिजेंस यहां पर देखा गया है थीक this is the whole uh naval base of china now fully operational थीक तो this is important and the area surrounding it was the news chinese naval base in DG 보통 is its first overseas military base see 1st overseas military base at its cost of 590 million and hasn't been under construction since 2000 2016 से यह अंडर कंस्ट्चिंट था और नाव वी हैव सीन की यह पूरी तरीके से अपरेशनल हो चुका है नाव इस से कंसर्न फॉर इंडिया ठीक है मूवविं फदर कुछ इंपर्टेंट देख लेते हैं अबढ चैनीज बेसी इन डिज बो टी इस इस विदिधिव इस दीश इस पर्टी इस लोगेशन थीज बॉबले मान देव तर वेरी इंपर्ट इस स्टेट कनेक्टिंग गल्फ ऑदान एंड रेड सी अन दिजी बॉट इज अलसो कंसीडर एज अ कॉस्टोडियन ओफ दिस स्वेज कनाल क्योंकि जो भी सिप्स जाएंगी वह यहां से होते हुए जाएंगी थी स्वेज कनाल कनेक्टिंग दमेडिटरियन सी विद द रेड सी त थी तो इसे बाथ इस चाइनस सफ वर्स ओवर्सी मिलिटरी बेस इस लोकेट बैद रस्टेजिक बबले मान देव a state which separates the Gulf of Adan and Red Sea see Gulf of Adan and Red Sea separation between मामले आते है तो बहुत ही strategic location पे ये located if you see the location of this military base of China it's got the approach to Swajj Canal this is Swajj Canal और this is the custodian this Dhiriboti is the custodian of Swajj Canal तो बहुत सारे strategic location पहुत सारे strategic एरिया जो है जो इसके control में आते है नाव चाइना का presence हम वहां पे देख सकते है कि चाइना की जो एक military ship है वहां पे port हो चुकी है ठीक है तो दिस इज अबाउट दीजे बॉटी Chinese ये जो port का ये देखिए इनकी military ship का नाम है यूज हानाओ class landing ship type 07 ये docked हो चुकी है जो हमने अभी देखा ठीक है तो इससे एक और related news हम देख लेते हैं हमने देखा कि हाँ चाइना का presence इंडियन ओसीन में है तो इससे related जो भी other information है जो इंडियन ओसीन में activity हो रही है वो हमें जानना बहुत important है इससे एक और related activity है चाइना का एक और port कहाँ पे हमबन टोटा श्रीलंका में जो चाइना ने 99 एर के लीज पे लिया है श्रीलंका से वो भी अब चाइना के operational control में है तो वहाँ पे पहले news क्या हुआ कि चाइना की एक spy ship है इसको कहते हैं one one five ठीक ये spy ship ने पहले permission मांगा कि हम हमबन टोटा port पे dock होना चाहते हैं कुछ दिन वहाँ पे रहना चाहते है refueling के लिए और maintenance के लिए इंडिया को एत्राज हुआ इंडिया ने स्री लंका से कहा कि नहीं आप एलाव ने कीजिए स्टार्टिंग में तो स्री लंका ने मना कर दिया बट बाद में चाइना के प्रेसर से स्री लंका को एलाव करना पड़ा क्यों चाइना के बाद चानिज डेफ्द बहुत जादा है वो चैना के कर्ज में बहुत जादा डूबे हुए है तो वह जो भी कहें कि उनको करना परेगा अब concern क्या था इंडिया का क्योंकि यह सिफ जो इना यह एक है वो इस एडिया में रहें से लट के जितने भी साटलाइट है उनके रूटस को उनके पुरूट्स को ट्रैक कर सकता उनके इंफ Nichola को गैदर कर सकता है इसलिए इंडियन जोब हमारे साटलाइट सूबट वर्गिंग कर रहे हैं उनके लिये उनके रूट के लिए खत्रा हो सकता था इसलिए इंडिया को अब्जेक्शन था ठीक तो दिस इस दा न्यूज अबाउट दिस वांग वांग फाइब ठीक है चाइना है डॉक्ड़ तूटोजन फाइवंडेड टन सैटलाइट अन बलेस्टिक मिसाइल ट्रैकिंग सिप सी कर सकता है सैटलाइट को और मिसाइल्स को भी ठीक है यह हमबन टोटा पोर्ट पे डॉक हो चुका है ठीक है स्रीलंका बिलेट लेटली एलाउट चाइना टो डॉक्षी फॉर डिप्लेस्ट में स्टार्टिंग में इंडिया ने आप्जेक्श किया था बट बाद में अब य यांग वान वांग जो भी इनका नाम है यह देखें यह सिफ है जो डॉक हो चुका है अल्रेडी ठीक है यह आप देख रहे हैं इसमें यह यह तीन जो हैं यह बरे-बरे सैंटीना यह ट्रैक करते हैं सैटलाइट के पोजिशन को मिसाइल्स की पोजिशन को ठीक उनके डिफेंस और सेक्योरिटी के लिए बहुत ही स्टैटिकली बहुत ही इंपोर्टेंट पोजिशन है इसलिए इंडिया को अब्जेक्शन हुआ था अबाउट इस तो हमें पूछा जा सकता है एक्जामेशन परपस में कि यह सिब किस कंट्री का है किस परपस का है कहां दराता है तो यह सारे इंफोर्मेशन आपको पता होने चाहिए ठीक है आगे बढ़ते हैं ठीक दिस इस दाबाउट इट है रोबस्त ट्रैकिंग सेंसिंग एंड कॉम्निकेशन डीले सिस्टम ठीक इटिटिज केपेबल ओव डिटेक्टिंग फॉरें सैटलाइट्स एरियल एसेट्स एंड मिसाइल्स ठीक इसाम फीचर्स ऑफ दिग वान वांग फाइब इस वेसल सपोर्ट चैनीज मिलिटरी मिशन फार फ्रों हो मतलब दूसरी जगार रहे के वहां पर जो भी मिलिटरी सिस्टम हो रही है चाइना की ओवर सीज में वहां उनको यह सपोर्ट प्रो संस थे इसलिए इंडिये ने ऑप्डेक्ट किया था कि यह स्रिलंका पर इंडियन ओसे रिजन पर क्यों आ रहा है आप इसे परमीशन ना दें बट इवेंचुली यह अब यहां पर डॉक हो चुका है ठीक है तो दिस इज अबाउट अब एक निविज उसमें और आई थे कि होन ओफ अफ्रीका तो हमें यह जान लेना चाहिए कि होन ओफ अफ्रीका क्या है होन ओफ इफ्रीका किन किन कंट्री को कहते हैं हम यह देखिए सुडान एटीरिया, इथोपिया, डिजीबूटी एंड सोमालिया यह एक होन का सिख बनाते हैं यह देखिए इसलिए इनको होन ओफ अफ्रीका का नाम दिया गया है क्योंकि यह डिजीबूटी से एसोशेटेट था तो यह टर्म भी आया था तो वी सुड नो दिस टर्म आलसो यह पूछ सकते हैं कि हॉर्ण ओफ जो अफ्रीका है इस नौर्थ इस्टर्न रीजन ओफ दन अफ्रीकन कॉंटिनेंट डैट वी सुट नो ठीक है यह दिस इज अबाउट ओफ अफ्रीका डीज गुरूफ अव कंट्रीज फॉर्म है होन लाइक लैंड मास ओवर दा पेनिंसूल अब हम देख लेते हैं चाइनीज मिलिटरी बेस जो इंडियन ओसीन रीजन पर कौन-कौन से हैं जो हमें हमेशा एजक कोश्टन के फॉर्म में एक्जाम में देखे जा सकते हैं और हमेशा आप न्यूज में देखेंगे वह हमेशा न्यूज में रहते हैं ठीक सबसे पहला अब नाम बिलकुल याद रखी है क्योंकि नाम एस सच मैंजदा फॉलोइंग में पूछे जा सकते हैं ठीक है इस पन इस मिलिटरी बेस एड रियम कमबोडिया क्वोइंफिकू सितवे में है रखाइन एस्टेट मैंनमार गलादर पोर्ट इं पाकिस्ताál तीषिज में रखाइनागम ठाडर बह速 फीर परदेनिया के मिलिटरी बेस इन दी नेम ऑफ स्ट्रिंग वफ पर्ल्स के नाम पे चाइना ने डिफेंट डिफेंट इंडियन ओसीन रीजन पे अपने बेस बनाने स्टार्ट कर दिये हैं तो दी जाक सम अफ दा बेसेज यू सूर्ड नो दा नेम ठीक मिलिटरी बेसे जो हैं ठीक है अफ्रीकन आइलेंड माल दिफ में भी इनोंने आग आटिफिशल आइलेंड बनाने का पैक्ट स्टार्ट कर दिया है और तो यह सारे एग्रिमेंट्स हैं ऑपरेशनल अभी इनमें सिफ आपका ग्वादर पोर्ट है और जो हमने अभी बात की डीजी बूटी के पोर इंपोर्टेंट कनाल का नाम था जो बीच में बहुत ही इंपोर्टेंट नुज में आदिस इस करा कनाल अब इश्यू यह है अब यह देखिए यह थाइलेंड में है थाइलेंड के साथ चाइना ने पैक्ट किया था कि हम एक आर्टिफिशल कैनल मनाएंगे ठीक तो यह एग्रिमेंट हुआ था एक कैनल बनाने का इस लैंड मास के थुरू करा कैनल इन थाइलेंड तो रिमेंबर इस ने क्यूं जरुवत हुई थी जरुवत क्यूं हुई थी यह देखिए यह स्ट्रेट और मलक्का है चाइना के 80% सिप्स जो है न इसी के थुरू होके जाते है इस यह सीधा देखिए यह चाइना है यहां से यह अपने पोर्ट के थुरू यहां से होते हुए इंडेन उसे के थुरू वो यूरोप में जाते है यह इस्टैटिजिकली बहुत ही इंपोर्टेंट है यह स्टेट और मलक्का लेकिन बहुत ही सिगूर्टी परपस के होना चाहिए, that's why Kia Canal का नाम उसने प्रभोज किया था कि एक artificial lake बनाया जाएगा, artificial canal बनाया जाएगा, जिसके थरूँ वो ship की movement करा सकेंगे, that will be the alternative to this state of Malacca, ठीक, तो remember, these are some of the very important strategic location in the Indian Ocean region और in the South China Sea, क्योंकि ये हमेशा news में रहते हैं, ठीक, अभी ये रूट है, फिर बाद में प्रपोज क्या किया गया, कि यहां landmass को कट करके, we'll create another route for the trade of their commercial ships, ठीक है, तो remember the geographical location of Malacca state, ठीक, क्यों जरूवत पर ही कि ये करा कनाल की, जरूवत इसलिए पर ही, क्योंकि ये state of Malacca, बहुत ही, बहुत ही, अभी यहां भी trade जो है, बहुत ही जादा होने लगा है, तो यहां पर congestion बहुत जादा होने लगे, इसलिए चाहिना चाहती है, कि एक alternate होना चाहिए, ठीक, तो this is about, करा कनाल, अब एक और state important है, होर्मूज जो हमने डिसकस किया, see, this is state of होर्मूज, किसको connect करता है, Oman को और Persian Gulf को, ठीक है, तो यह आपको याद रखना है, ठीक, हम किसके बात कर रहे है, state of होर्मूज की, किसको connect करता है, Gulf of Oman और Persian Gulf को, गदार is just 400 km from the important होर्मूज ट्रेट, linking Persian Gulf with the Gulf of Oman and Arabian Sea, जिससे 40% of Chinese imported imported oil जो होती है, इसी के थू होती है, ठीक, तो जितने भी, जितने भी हमारे states है, यह बहुत ही, statically, बहुत ही important है, और यह हमें पता होने चाहिए, ठीक है, state of होर्मूज, moving further, ठीक है, क्यों बन रहा है, क्या purpose है, यह सब military base का, चाइना कहना है कि trading purpose है, हम सिर्फ trade के लिए यह सब ports बना रहे हैं, but we know कि उनके क्या intentions है, क्या trading purpose है, यहाँ से सिर्फ उनके आएंगी, इसी state of मलक का, यहाँ हमने डिसकस किया, हमबन टोटा पोर्ट, और यहां से गौदर पोर्ट, यह देखिए, state of होर्मूज, यह देखिए, यहां से जाकर फिर वो जा सकते हैं, यूरोप में, थूरू स्वेज कनाल, और थूरू यहां से भी, यहां तक भी हम चिट्टेगों के बात किये थे, उन् इसी जग कंसर्ण फॉर इंडिया, इन दी नेम ओफ स्ट्रिंग ओपर्ल, चाइना है, स्टार्टेड मेंकिंग नंबर ओफ नेवल एड मिलिटरी बेसेज, अक्रॉस दा इंडियन ओसीन रीजिन, तो इंडिया को क्या करना चाहिए, नो इंडिया को जवाब दीना चाहिए, थ्रू इस नेकलेस ओफ डाइमंड, ठीक, नेकलेस ओफ डाइमंड स्ट्राटेज जो इंडिया की है, वो स्ट्रिंग ओपर्ल्स के काउंटर में, इंडिया ने स्टार्ट की है, इनिशेट की है, ठीक है, नेकलेस ओफ डाइमंड स्ट्राटेजी, क्या है यह, हम डिसकर्स कर करते हैं इंडिया के पोड्स इंडिया की एग्रिमेंट विद अधर नेशन और द इंडियन ओसीन रिजन ठीक लाइक मदागासकर सी यहां पर है मदागसकर में क्या कि आ ही किए इंडिया ने इंडिया फर्श फॉर्ट लिस्टिंग पॉष्ट ट्रैक्सपैने मदागसकर में एक यूइट मनाई ah अप्रेइलेक मौरीस्स में यू सiyorsunर बिस में सैच यरी अवी हिस टॉकिंग डेच पाइंड सेच पर इंडिया kind टेन सेचेल्स टिक यरान सो आइलेण इंदी काउंटर और गवादर पोर्ट दोनों आसपास में ही है इरान में यह अभी ऑपरेशनल हो चुका है इंडिया की ट्रेड यहां से अफगानिस्तान जाती है थ्रू दिस चाहबहार पोर्ट थीक तो रिमेंबर दिस मदागासकर मौरिश्यस में आगालेगा आइलेंड सेचल्स में को फर्ट है Movinforming फ़रदर कुछ और बेससे सिंगापूर में चंगी नेवल बेस जो की सिंगापूर इंडिया पैक थे टुर्यूज दें धुर्यूज अब ईडिय व्ह त्यूजी अश्वाल में रसल हद एंड ब्रीधिंग राइट्स मिला है इनको दक्कम में ठीक है रिमेंबर दा नेम दक्कम फॉर्ड इंडियन एर फोर्स एंड इंडियन नेवी ओमान में ठीक है ओमान चाबहार जापान से हमारे बहुत सारे एग्रिमेंट्स है जहां पर हम अपना नेवल बेस वहां पर ढाल सकते हैं यहां पर भी बात चल रही है विएटनाम मंगोलिया विएटनाम सबांग चंगाइसवोड और अजमसन आइलेंड विएटनाम में हम लोगों ने डिफेंस स्टैटेजिक डिल साइन की है तो अपने डिकेव डिफेंस वहां पर भेज सकते हैं तो इस इस दी इंडियाज पॉइंट ओ विव इंडियाज मूँव तो काउंटर दा स्ट्रिंग आफ पर्स तो हमें इस में क्या यार रखना है विव एप तु रमेंबर दा नेम्स नेम्स आफ रफ अफ आइलेंड अइलेंड इस एससेटिद विश पाउंट ओफ दी कंट्री ठीक लाइक दुक्कम is associated with Oman, Sri Lankan, Hambantota, Singapore, Changi naval base, ठीक, तो this is India's presence in Indian Ocean region to counter the string of pearls, ठीक, तो हमें क्या पता रखना है, हमें पता रखना है, string of pearls के locations, naval bases, हमें पता रखना है, जो हमारे Indian Ocean region में, हमारा इंडिया का presence है, वो naval bases, उनकी locations, हमें पता रखना है, strategic straits, किस-किस ही को connect करती है, और हमें पता रखना है, हॉर्ण of Africa, जो किन-किन कंट्रियों से मिलके बना है, तो this article is all about Indian Ocean region, presence of China and presence of India in Indian Ocean region, I hope आपको ये topic समझ में आया हो, मिलेगे नेक्स सेशन में, with some more interesting kind of this topic, till then, take care and good bye. कर दो